हेलो फ्रेंड तो आपके सामने आ गए हैं एक और क्वेश्चंस लेके जो आपके लिए इंपॉर्टेंस है, ठीक है? तो चलिए इन क्वेश्चंस को हम थोड़ा सा यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है? और ये क्वेश्चन कैसे होंगे? जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चंस में दिया हुआ है for an AP five seven nine eleven thirteen fifteen और आगे बोला है सिक्स प्राइम नंबर इज क्या होगा सिक्स प्राइम नंबर मतलब अगर इस एपी का मैं आगे के टर्म लिख दूँ, मैं यहाँ पे अगर एपी लिखूं तो पहला फाइव है, फिर सेवन फिर इलेवन फिर थर्टीन फिर फिफ्टीन इसके आगे क्या आएगा? सब में देखो दो दो ऐड हुए हैं तो यहाँ पे आ जाएगा सेवनटीन उसके बाद आ जाएगा नाइनटीन उसके बाद आ जाएगा डॉट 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 मतलब और भी आते जाएँगे ट्वेंटी वन। अब देखिए प्राइम नंबर बोला, छठा प्राइम नंबर, इसके आगे कौन सा है? छठा प्राइम नंबर आपको बताने हैं। आगे बहुत सारे हैं लेकिन आपको छठा प्राइम नंबर बताने हैं। तो देखिए एक तो ये प्राइम नंबर हो गया, पहला पहला, फिर दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया, पांचवा ये हो गया, क्योंकि ये फिफ्टीन तो कंपोजिट नंबर है, प्राइम नंबर नहीं है। और छठा प्राइम नंबर कौन सा है? ये है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बी आंसर राइट हो जाएगा। तो ऐसे ही Important Questions को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चंस लेके आ गए हैं और ये क्वेश्चंस क्या है, पहले क्वेश्चन को पढ़ लें, ठीक है। देखिए ये सिंपल क्वेश्चंस है और इसको कॉम्प्लिकेटेड कई सारे लोग बना देते हैं। देखिए ये वन है, देखिए सेम वैसे ही वन है, फिर यहाँ पर टू है, फिर इनको ऐड करोगे थ्री है, फिर बाद में आगे आगे डैश डैश करके कहाँ तक है, देखिए one plus one plus one कहाँ तक है, अगर ये देखेंगे तो कहाँ तक है, आगे एन माइनस वन तक है। कहाँ तक है, मतलब कुल मिला जुला के अगर देखा जाए तो कहाँ तक है, एन माइनस वन तक है। टर्म क्या है, एन माइनस वन, मतलब ये जो सम करोगे ना, ये अगर लास्ट में देखोगे तो ये क्या सम आएगा, एन माइनस वन तक ये टर्म है, टोटल एन माइनस वन तक टर्म है, इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर अगर इसका Solution देखने जाओगे, ठीक है, अगर इस तरीके क्वेश्चन देखो, देखो ना सिंपल सा अगर देखोगे तो ये वन हो रहा है, यहाँ टू हो रहा है, यहाँ थ्री हो रहा है, फिर प्लस अभी ये वाला जो पूरा ऐड करेंगे, ठीक है, ये वाला मतलब लास्ट में इन सभी का सम करोगे एन माइनस वन तक की टर्म की बात कर रहा है, तो सिंपल सा एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन अपन टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पर हमें एन माइनस वन तक पता करना है, देखिए एस एन माइनस वन मतलब एन की जगह पे हमें क्या करना है, माइनस वन पुट करना है। यहाँ पे देखिए ए की जगह पे क्या है, देखिए वन से स्टार्ट, पहला टर्म ए है, वन है तो वन रख दिए। फिर यहाँ पर, यहाँ पर भी देखिए एन की जगह पे एन माइनस वन और फिर बाद में ये माइनस वन है, ठीक है, और डी की वैल्यू भी देखोगे तो एक ही बढ़ रहा है। इस तरीके से सॉल्व करेंगे। अभी यहाँ पर है n minus one divide by two, यहाँ पर है टू और यहाँ पे देखोगे तो एन माइनस टू है, एन माइनस टू तो इस तरीके से ये माइनस टू और ये माइनस टू का, क्योंकि वन का मल्टीपल करोगे तो वही आएगा। यहाँ बचा एन तो आ क्या रहा है देखिए n minus one divide by two एक तरफ़ और एक ब्रैकेट में एन आ गया। तो ये ऐसा क्वेश्चन कहाँ देखने को मिल रहा है? तो आपको अगर देखोगे तो ए आपका ऐसा आंसर दिख रहा है। तो इस तरीके से आपका आंसर क्या हो जाता है? ए ऑप्शन राइट हो जाता है। तो ऐसे ही क्वेश्चंस हमारे सामने आते रहेंगे और हम इसको सॉल्व करते रहेंगे। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने आ गए हैं एक और Important Question लेके और बहुत ही बेहतरीन है। देखिए ये टाइप के क्वेश्चंस को किस तरीके से किया जाएगा, ठीक है, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है। क्वेश्चन देख के बहुत सारे बच्चे डर जाते हैं। देखिए यहाँ पर भी सेम वैसे ही है कॉन्सेप्ट दिया गया है, वन प्लस टू प्लस आपके सामने दे दिया है three plus dot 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 फिर प्लस एन माइनस वन, यहीं तक है ही भी। ये वाले को अगर देखोगे ना तो इनका मल्टीप्लीकेशन करने पे यही आ ही जाएगा। तो सिंपल सा है, देखो वन प्लस टू एपी के फॉर्म में दिख भी रहे हैं, ठीक है, और इनका सम पता करना है, तो इसके पहले हमने इसका सम भी पता किया है, ठीक है। एस एन का फॉर्मूला होता है एन अपन टू ब्रैकेट में होता है two A plus N minus one into D, और आपको क्या करना है यहाँ पे एन की जगह पे एन माइनस वन पुट कर देना है। हर जगह पे जहाँ पे देखो ए की जगह पे वन करोगे तो टू वन जा टू हो जाएगा, और यहाँ पे एन माइनस वन और ये माइनस वन करेंगे एन माइनस टू, और यहाँ पे डी भी हर बार एक बढ़ रहा है, तो यहाँ से N minus one divide by two आ गया। यहाँ पर देखिए टू है प्लस अगर ये देखेंगे तो एन माइनस वन होगा, ये माइनस वन और टू को सॉल्व करेंगे तो प्लस वन आ जाएगा, तो वह एन प्लस वन, ठीक है। यहाँ पर एक मिनट यहाँ पे देख लेते हैं, ये माइनस टू हो रहा है, देखिए ये माइनस टू हो रहा है, क्या माइनस वन माइनस टू, तो ये माइनस टू से ये टू कैंसिल, बच गया क्या एन, और यहाँ पर था एन माइनस वन और डिवाइड बाई टू था, तो ये क्वेश्चंस में आपका आंसर ए राइट हो रहा है। तो इसी तरीके क्वेश्चन को देखते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you friend. एक बार और आपके सामने बेहतरीन क्वेश्चंस है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं ना तो बच्चे डर जाते हैं, क्योंकि कुछ अलग-अलग नंबर दे दिया, नंबर रहता है तो अच्छा लगता है, जब ऐसे दे दिया रहता है ना तो बच्चे क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए कुछ ज्यादा हार्ड नहीं दिया हुआ है। देखिए ए वन जो दिया है ना पहला टर्म वो दिया है टू के प्लस वन, ए टू जो दिया है ना वो दिया है थर्टीन, ए थ्री जो दिया है ना वो दिया है फाइव के माइनस थ्री, क्योंकि बोल दिया है कि ये कंसेक्यूटिव टर्म है एपी के, ठीक है। अब आपको देखिए आपको पता क्या करना है, के पता करना है। देखो के की वैल्यू बोला है पता करने के लिए, तो सिंपल सा है, क्या करना है आपको, आपको पता है कि डी जो होता है ना इसका डी बराबर होता है, मान लो डी वन और डी टू लिख दिया, डी वन के लिए क्या लिखते हैं A two minus A one, और इसका आ जाता है A three minus A two. Simple सा है, देखो ए टू क्या है thirteen, thirteen minus A one क्या है टू के प्लस वन। ये ब्रैकेट क्यों लिखा? क्योंकि इसके आगे माइनस है, माइनस रहा है तो कोई भी वैल्यू को ब्रैकेट में पहले लिखने का। देखिए ए थ्री क्या है? Five k minus three minus a two, देखो एक सिंगल टर्म है ना तो इसलिए यहाँ ब्रैकेट नहीं लगाओगे चलेगा। अब इसको सॉल्व करिए, देखिए यहाँ थर्टीन है, यहाँ ब्रैकेट तोड़ोगे तो यहाँ माइनस टू के है, यहाँ माइनस वन, यहाँ पे क्या आ गया माइनस फाइव प्लस फाइव के, ये दोनों सेम है तो ये माइनस सिक्सटीन हो गए। चलिए के को इधर एक तरफ कर लेते हैं, यहाँ माइनस टू के है और ये फाइव के आएगा तो माइनस फाइव के, और यहाँ पर देखिए माइनस सिक्सटीन है, देखिए माइनस वन इधर आएगा तो प्लस वन, और ये प्लस थर्टीन इधर आया तो माइनस थर्टीन। तो ये दोनों को देखो जो जोड़ेंगे तो क्या आएगा माइनस सेवन के, और यहाँ पर देखिए ये माइनस और ये माइनस थर्टीन, तो ये क्या हो जाएगा माइनस ट्वेंटी नाइन, और एक ऐड कर देते हैं तो माइनस ट्वेंटी एट हो जाता है। दोनों तरफ का माइनस हटा दें और सेवन यहाँ मल्टीपल है तो इधर डिवाइड करेंगे तो के की वैल्यू क्या आ जाएगा फोर आ जाएगा। तो के की वैल्यू क्या आ गया फोर आ गया। तो यहाँ पे कौन सा आंसर हो जाएगा C answer is the right answer. तो ऐसे ही क्वेश्चन को सॉल्व करते रहे, थोड़ा बैकग्राउंड में नॉइज आ रहा है लेकिन पढ़ने वाले के लिए कोई भी चीज प्रॉब्लम नहीं होती है। देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए। क्वेश्चंस में क्या बोला है और थोड़ा क्वेश्चंस को समझेंगे ना तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। जैसे ये क्वेश्चंस में देखिए ए फोर की वैल्यू सेवन दिया है, ए सेवन की वैल्यू फोर दिया है और ए टेन की वैल्यू पूछ रहा है। जब भी इस तरीके का क्वेश्चन हो ना, जैसे देखिए ए फोर की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है, एक मिनट मैं पेन ले लेता हूँ, ठीक है, हाँ ए फोर की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है, एक मिनट सॉरी आया नहीं, क्लिक किए बट आया नहीं, अब आ गया, ठीक है, अब आपके पास हमारा पेन आ गया। ए फोर जो है आप यहाँ पे देखेंगे तो उसकी वैल्यू दिया है सेवन, ठीक है, और यहाँ पर अगर देखेंगे तो ए सेवन की वैल्यू दिया है फोर, मतलब देखिए आगे बढ़ के छोटा हो जाता है। अच्छा इसको अगर मैं ऐसे बनाऊं, कई बार इसको सॉल्व किया है, ए फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ A plus three D equal to seven, और ये वाला जो यहाँ पर जो इक्वेशन है ना इसको मैं क्या लिख सकता हूँ A plus six D equal to क्या लिख दूंगा मैं फोर, ठीक है। थोड़ा सा मैं एक थोड़ा सा ये रफ कर लूं, मतलब ये वाला, ठीक है, हाँ अब मेरे पास इसका Solution कर दूंगा। देखिए लीनियर इक्वेशन जैसा है, टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन जैसा है। अभी यहां से मैं इसको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं सब्ट्रैक्शन करूंगा, ठीक है। सब्ट्रैक्शन में करते हैं तो क्या होता है कि ये पूरी वैल्यू में से ये वैल्यू माइनस करते हैं, मतलब ये भी माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो गया और ये भी माइनस। तो यहाँ से ए और ए तो कैंसिल, प्लस माइनस, यहाँ थ्री और ये माइनस सिक्स डी है, थ्री डी में से माइनस सिक्स डी किए तो थ्री डी आएगा और माइनस का साइन है, बड़े वाले का साइन लगाते हैं। यहाँ पे देखेंगे सेवन माइनस फोर कितना हो गया? थ्री। अब यहाँ पे d equal to three upon minus three हो जाएगा, मतलब d की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस वन। अब ये वाला आप किसी एक में पुट कर दो, जैसे देखो a plus three d equal to seven. अब a की वैल्यू मुझे पता करना है, यहाँ पे देखो थ्री पे माइनस वन का मल्टीप्लीकेशन इक्वल टू सेवन, यहाँ पर a three और माइनस प्लस माइनस माइनस हो गया, थ्री वन जा थ्री इक्वल टू सेवन, ये माइनस थ्री इधर जाएगा तो a की वैल्यू कितना आ गया? सेवन प्लस थ्री, a की वैल्यू आ गया क्या आपका? टेन। अब हमको चाहिए क्या? हम हमको चाहिए ए टेन। देखिए ए टेन इक्वल टू क्या हो जाएगा? A plus nine D. A की वैल्यू है टेन प्लस नाइन और डी की वैल्यू माइनस वन। अब यहाँ पे टेन और वन, देखो प्लस माइनस हो गया माइनस, नाइन वन जा नाइन, टेन में से नाइन माइनस हुआ तो वन आ गया। तो वन कौन सा ऑप्शन है भाई? यहाँ पर डी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाता है। इस तरीके के क्वेश्चंस आप देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चंस आ गए हैं जो आपको बेहतर बना सकता है arithmetic progression वाले चैप्टर में। ठीक है, तो क्वेश्चंस देखिए, क्वेश्चन देखेंगे तो समझेंगे तो आपको आइडिया मिलेगा। तो मैं इसका पहले तो यहाँ पर सॉल्यूशंस देने वाला हूँ। और Solution क्या है, देखिए a for an AP the possible value ये दिया हुआ है इज, अगर ऐसे दिया हुआ है तो इससे क्या मिलेगा वो पहले देख लीजिए। ठीक है, पॉसिबल वैल्यू क्या हो सकती है, इन चारों में से पॉसिबल वैल्यू पूछा है तो देखिए पहले दिया है क्या एस एन, फिर minus two S N minus one, फिर plus S N minus two, ये दिया हुआ। ठीक है, अब यहाँ पर अगर मुझे ये पता करना है, पहले थोड़ा सा देखते रहिए, आपको सब आइडिया मिल जाएगा। मैं इसको लिखता हूँ, देखो एस एन है, अब यहाँ पे देखिए ये जो two S N minus one है इसको दो अलग अलग लिख देते हैं, एस माइनस वन फिर माइनस लिख लेते हैं एस माइनस वन, और यहाँ पे प्लस क्या है S N minus two. Clear. अब यहाँ पे देखिए और थोड़ा सा तोड़ते हैं कि ताकि आपको आइडिया मिले। ये एक को रहने दीजिए, इनमें से माइनस, इसको पहले एक बार मैं लिख लेता हूँ। देखिए S N minus S N minus one, अब इसको थोड़ा सा तोड़ लेते हैं, माइनस कॉमन कर लेंगे तो ये क्या होगा, ये वाला प्लस हो जाएगा एस एन माइनस वन और ये वाला माइनस हो जाएगा एस एन माइनस टू। देखिए ना, अभी ये मगर माइनस का मल्टीप्लीकेशन करोगे तो ये साइन आ जाएगा कि नहीं, देखिए पहला माइनस और माइनस माइनस प्लस आ जाएगा, तो आइडिया लग रहा होगा, अभी आपको पता चल गया होगा। देखिए ये वाले फॉर्मूले का मैंने बताया था कि ए एन होता है और इस वाले का फॉर्मूला का क्या हो जाएगा, देखिए जो यहाँ पहले होता है ना एन तो ए एन, यहाँ पे पहले ए एन माइनस वन है, देखिए ए एन माइनस वन मतलब ये कह रहा है लास्ट वाले में से उसके पहले वाला अगर माइनस कर दे, जैसे मैंने बताया लास्ट वाले में से एक उसके पहले वाला माइनस कर दे तो डी मिलता है। क्या मिलता है, कॉमन डिफरेंट डी मिलता है। तो यहाँ कौन सा आंसर हो गया, B, B option is the right answer. यही है लॉजिक, यही सब चीजें अगर करते रहेंगे तो हमें बहुत सारे अच्छे क्वेश्चंस हो जाएँगे। देखते रहिए और भी नए क्वेश्चंस के लिए। सो देखते रहिए और अपने दोस्त मित्र को शेयर करना ना भूलें। Thank you. Hello friend, आपके सामने एक और क्वेश्चन लेके आ गए हैं, बेहतरीन क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए बेहतरीन क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करते हैं वो आपके सामने लेकर आ गए हैं। क्वेश्चंस में दिया क्या है वो चीजें आपको आइडिया रहना चाहिए। क्वेश्चन में दिया है एस वन दिया two plus four plus dot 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 two N तक, मतलब इस वाले में देखो कि ए भी दिया है फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म भी दिया है, इसमें फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दिया हुआ है, इस वाले में भी फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दिया हुआ है। आपको इन दोनों का रेशियो पता करना है, दोनों का सम है, ठीक है। और एपी जैसे दिख रहे हैं, दोनों एपी जैसे दिख रहे हैं, तो थोड़ा हम यहाँ पे निकालेंगे। देखिए S one upon S two निकालोगे तो दोनों में देखो यहाँ पर क्या आएगा, देखो एन कितने होंगे, एन थोड़ा सा अगर अंदाजा लगाओगे तो आपको आइडिया मिलेगा कितने होंगे। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखोगे तो टू इंटू वन है, यहाँ पे टू इंटू टू है, यहाँ पे टू इंटू एन है, मतलब एन ही है, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो क्या आएगा, यहाँ पर आपका आ गया एन, ठीक है, यहाँ पर आपका आ गया एन अपॉन टू, ठीक है। ब्रैकेट में अगर आपके देखेंगे तो ए की वैल्यू टू इंटू ए लिखते हैं, प्लस ब्रैकेट में n minus one into D, ठीक है। एस टू की अगर मैं बात करूँ तो उसकी वैल्यू अगर देखेंगे यहाँ पर भी एन की वैल्यू एन ही है, एन अपॉन टू, डिफरेंस है सिर्फ ए और डी की वैल्यू। मैं यहाँ पे वैल्यू पुट कर देता हूँ, आपको आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए n upon two, n upon two तो यहाँ से कैंसिल हो जा रहा है। यहाँ पे ए की वैल्यू पुट करना, देखिए यहाँ पे टू ए की वैल्यू एक में टू है, पहले वाले में टू है, और plus n minus one into D, D में देखो टू का, सब में टू का डिफरेंट है। यहाँ पर देखो टू इंटू फर्स्ट यहाँ वन है, यहाँ पर n minus one into two है। अब आगे देखते हैं, यहाँ four plus two n minus two आ रहा है और यहाँ पर two plus two n minus two, यहाँ से ये टू से टू कैंसिल, यहाँ पर फोर माइनस टू करेंगे तो क्या आ रहा है, फोर माइनस टू करेंगे तो टू प्लस टू एन और यहाँ पर टू एन, यहाँ ऊपर से टू अगर कॉमन करते हैं तो टू कॉमन करेंगे तो वन प्लस एन आ जाएगा, यहाँ पर टू एन आ गया, टू टू कैंसिल आ गया n plus one divided by n. आपका यहाँ पर कौन सा आंसर है, फर्स्ट वाला ऑप्शन। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। So thank you.
आपके सामने एक और बेहतरीन क्वेश्चन है। मैं इसको बेहतरीन इसलिए बोल रहा हूँ ना क्योंकि ये क्वेश्चंस देख के बहुत लोग के माथा चकरा जाएँगे, लेकिन उतना भी नहीं है। आप देखोगे तो आपको आइडिया मिल ही जाएगा, ठीक है। देखिए अब क्वेश्चंस में क्या बोला है वो चीजें मैं आपको बता देता हूँ। देखिए बोला है कि सम ऑफ थ्री कॉन्जिक्यूटिव, देखो कॉन्जिक्यूटिव मतलब होता है क्रमशः, किसके बोला है एपी के। मान लो एपी के बहुत सारे टर्म होंगे, एपी के बहुत सारे टर्म होंगे, उसमें से मैंने कोई बीच का एक टर्म मान लिया, तीन है ना, तो तीन में से बीच का मैंने मान लिया कि लेट्स ऐसे करके let's three consecutive three consecutive term of an APs. क्या है एपीज? एक मैंने मान लिया, बीच वाला मैंने मान लेता है एक्स, इसके बाद वाला क्या होगा एक्स प्लस डी, आगे बढ़ेगा ना एक्स प्लस डी, और इसके पहले वाला क्या होगा डी कम होगा ऑब्वियसली ना। यहाँ पे देखो, यहाँ जो था उसमें डी ऐड करोगे तो एक्स आ जाएगा, इसमें डी ऐड करोगे तो डी ऐड करते ही जाते हैं ना, ठीक है। हो सकता है मतलब डी की वैल्यू माइनस हो तो कम होते जाएगा, उससे क्या फर्क पड़ता है, डी की वैल्यू को पॉजिटिव निगेटिव की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता है। अब अकॉर्डिंग टू अगर पहला बोलोगे, फर्स्ट कंडीशन के अकॉर्डिंग बोलोगे कि इन तीनों का सम जो है 48 है, तो मैं ऐड कर लेता हूँ x minus d plus x plus x plus d equal to 48 according to questions. अब देखो x और x x three x हो गया, थ्री एक्स हो गया, और plus d minus d cancel हो गए, ठीक है, प्लस डी ये माइनस डी और प्लस डी कैंसिल हो गए, यहाँ पर आ गया 48, और x की वैल्यू क्या हो गई 48 डिवाइडेड बाई 3, तो x की वैल्यू क्या हो गई 16। मैं x नहीं चाहिए, हमें d चाहिए, ठीक है। X तो पता नहीं क्या है, x तो हमें पता नहीं, मैं तो माना हूं ना x, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मुझे दूसरा वाला कंडीशन से डी मिलेगा, बोला प्रोडक्ट ऑफ फर्स्ट और लास्ट, पहला, पहला क्या है x माइनस डी, और दूसरा क्या है लास्ट वाला क्या है x plus d equal to क्या है 252। यही बोला है क्वेश्चंस में, जो बोला मैं वही कर रहा हूं, मैं दूसरा कुछ नहीं कर रहा हूं। बोला ना यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब multiplication, first and last term is 252। अब देखो a, a minus a plus b के फॉर्म में दिख रहा है कि नहीं, पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर इक्वल टू 252। अब देखो x की वैल्यू यहाँ 16 दिया तो 16 का स्क्वायर कर लो minus d square equal to 252। X 16 का स्क्वायर कितना होता है 256, अच्छा ये माइनस डी स्क्वायर इधर कर दो, प्लस डी स्क्वायर हो जाएगा, ये जो प्लस है इधर कर दो, माइनस हो जाएगा। माइनस कर देंगे तो फोर आ जाएगा और यहाँ डी स्क्वायर। अब डी की वैल्यू जो आ रही है वो क्या आएगा, प्लस माइनस टू आ जाएगा। देखो टू का स्क्वायर होगा ना, प्लस माइनस टू का स्क्वायर करोगे तभी डी स्क्वायर आ जाएगा। तो डी की वैल्यू क्या आ गया, प्लस माइनस टू आ जाएगा। अब यहाँ पर ऑप्शन जो दिया उसके हिसाब से लगा दो। देखो प्लस टू दिया है, माइनस टू नहीं दिया, अगर दिया रहता तो भी मैं टिक कर लेता, तो ये आपका आंसर हो जाता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। धन्यवाद आपको ये वीडियो देखने के लिए। हेलो फ्रेंड, आपके सामने आ गए हैं एक और बेहतरीन क्वेश्चंस लेके जो आपको बेहतर बना सकता है। तो चलिए क्वेश्चन को देख लेते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बोला है कि इसका कॉमन डिफरेंट जो है ना, देखिए सॉल्यूशंस की मैं अगर मैं बात करूं, एक मिनट मैंने पेन लेना रह गया, और चलिए पेन तो ले लिया मैंने, अभी हम इसको Solution करना स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशंस की अगर मैं बात करूं तो क्या बोला है, कॉमन डिफरेंस जो डी है वो है फाइव बोला है, मैं नहीं बोल रहा हूं, यहां पर बोला कॉमन डिफरेंस को डी बोलते हैं और दिया है फाइव। इसकी वैल्यू पूछ रहा है, देखिए ए एटीन माइनस ए थर्टीन, ठीक है। चलिए हम निकालते जाते हैं। ए एटीन को क्या मैं लिख सकता हूं, ए प्लस सेवनटीन डी, जो फॉर्मूला है A plus N minus one into D, N की वैल्यू एटीन रखोगे माइनस वन करोगे तो सेवनटीन आ गया। यहाँ माइनस, इसका वैल्यू जो आएगा ना उसको ब्रैकेट में लिखो क्योंकि उसके आगे माइनस है, प्लस रहता ना तो नहीं लगाता चलता, क्योंकि ये साइन बाकी इसका चेंज कर देगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए प्लस थर्टीन डी है तो ट्वेल्व डी आ जाएगा, ओके थर्टीन है तो ट्वेल्व डी। आगे लिख लेते हैं ए प्लस सेवनटीन डी, और ये माइनस तोड़ेंगे ब्रैकेट को तो यहाँ पहले माइनस ए आएगा और यहाँ माइनस ट्वेल्व डी आ जाएगा। तो ये माइनस ए है, ये प्लस ए कैंसल, बचा क्या seventeen D minus twelve D. Seventeen D में से ट्वेल्व डी माइनस करेंगे तो क्या आएगा, फाइव डी आ जाएगा, ठीक है। और डी की वैल्यू दे दिया है फाइव, तो यहाँ पर मैंने डी की जो वैल्यू फाइव रखी तो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव आ गया। कौन सा ऑप्शन होगा, C option is the right answer. Okay, इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और बेहतर क्वेश्चंस लेकर आ गए हैं। और बार बार मैं बेहतर क्यों बोलता हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं आप बेहतर बन जाएं और बेहतर बनाने के लिए ही मैं आया हूं। तो चलिए क्वेश्चंस को देख लेते हैं। क्वेश्चंस में बोला क्या है, for an AP this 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 eleven term is, eleven term पता करना है, मतलब उसको चाहिए क्या, ए इलेवन आपको पता करना है। ए क्या दिया हुआ है, माइनस फाइव। चलिए डी कैसे निकालेंगे, इसके बाद वाले टर्म से माइनस करेंगे उसके पहले वाला वैल्यू, अच्छा माइनस फाइव अपन टू, यहाँ माइनस माइनस प्लस फाइव हो गया, ठीक है, अब यहाँ देखो ये क्रॉस इधर कर दो, यहाँ माइनस फाइव है, ये टू फाइव या टेन हो गया, प्लस टेन, देखो बीच में प्लस था, यहाँ प्लस लगाया, ये टू फाइव या टेन हो गया और नीचे जो था वही आ गया, minus five plus ten five हो गया, फाइव अपॉन टू, डी की वैल्यू ये आ गया। आपको क्या चाहिए, ए इलेवन चाहिए, अभी ए डी और मिल गया, ए इलेवन चाहिए मतलब एन की वैल्यू भी है आपके पास। ए पहले एन का फॉर्मूला लिख लेते हैं, A plus N minus one bracket में इंटू डी। अभी आपको चाहिए ए इलेवन, तो ए की वैल्यू यहाँ पे माइनस फाइव प्लस एन की वैल्यू इलेवन, इलेवन फाइंड आउट कर रहे हैं, माइनस वन और डी की वैल्यू फाइव अपॉन टू। चलिए यहाँ माइनस फाइव, यहाँ प्लस टेन हो जाएगा इलेवन माइनस, और यहाँ पे आ गया फाइव अपॉन टू, यहाँ पे माइनस फाइव, यहाँ देखिए टू फाइव जा, और यहाँ फाइव फाइव जा कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया। ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा। तो ये आपका ए इलेवन की वैल्यू हो गया और आंसर क्या होगा, बी। देखिए माइनस ट्वेंटी नहीं है, ध्यान रखना, प्लस ट्वेंटी है। यही तो देखिए माइनस ट्वेंटी भी प्लस ट्वेंटी भी दिया है, तो ये मिस्टेक ना हो, ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। Thank you.